Great morning class. Today we are going to understand session number 2 of chapter 3 conditional formatting. So let's get started. देखो बेटा, जो हमारा चैप्टर नेम है वो टू वर्ड्स को कंसिस्ट कर रहा है। First is your conditional and second is your formatting. अब जो ये वर्ड फॉर्मेटिंग है इसके बारे में हम चैप्टर नंबर टू में बहुत डिटेल में पढ़ चुके हैं, प्रैक्टिकली भी करके देखा था। तो फॉर्मेटिंग का मतलब होता क्या है कि जब भी हम कोई इफेक्ट ऐड करते हैं, whenever we add some kind of effect that is known as your formatting. अब वो इफेक्ट किस फॉर्म में हो सकता है, चाहे आप किसी चीज को बोल्ड कर लो, चाहे आप इटैलिक कर लो, चाहे आप उसका font style, font colour, border style, border colour, fill colour, अगर आप कुछ भी ऐसा चेंज कर रहे हो तो आप उसको क्या बोलते हो कि आपने क्या किया, आपने टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग को चेंज किया। और हम फॉर्मेटिंग करते क्यों थे एम एस वर्ड के अंदर, ताकि हमारा जो टेक्स्ट है वो प्रेजेंटेबल लगे, वो हमें रीडेबल लगे, ठीक है, हम उसको अच्छे से पढ़ पाए, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड जो हम यहाँ पढ़ते हैं that is your conditional. Conditional word बना है कंडीशन से, और कंडीशन का मतलब क्या होता है, कोई रूल। जैसे कई बार मम्मा बोलते हैं ना कि अगर आपके 90% अबव आ गए तो आपको कार ले देंगे, 80% अबव आ गए तो आपको ये वाली चीज ले देंगे, मतलब तो वो एक रूल होता है कि अगर आपके 90% अबव आए तो मम्मा ने क्या किया, एक रूल बना दिया कि इतने आ गए तो आपको कोई चीज मिल जाएगी, ठीक है, अगर इतनी परसेंट आए तो आपको सो एंड सो चीज मिल जाएगी। तो मम्मी एक कंडीशन देती हैं, एक रूल बनाती हैं और उस रूल के अकॉर्डिंग कुछ होता है। तो इस चैप्टर के अंदर भी क्या होगा कि आप कोई कंडीशन दोगे कंप्यूटर को, कोई रूल बनाओगे और उस रूल के अकॉर्डिंग क्या होगी, फॉर्मेटिंग होगी। क्योंकि कंप्यूटर आपको कोई चीज तो दे नहीं सकता, ऑब्वियस सी चीज है, लेकिन क्या हो सकता है कि आप कोई रूल बना सकते हो and according to that rule आपकी फॉर्मेटिंग हो सकती है। तो इस चैप्टर के अंदर हम यही पढ़ेंगे कि हम कंडीशंस देकर कैसे फॉर्मेटिंग कर सकते हैं अपनी वर्कशीट के अंदर, क्योंकि हम किसमें काम कर रहे हैं, अब एक्सेल के अंदर काम कर रहे हैं, और हम पहले पढ़ चुके हैं कि एक्सेल के अंदर आपकी क्या बनती है, वर्कशीट्स बनती हैं, ठीक है। तो हम यही देखेंगे कि अगर हमने कोई वर्कशीट बनाई है तो उस वर्कशीट के अंदर कंडीशंस अप्लाई करके हम फॉर्मेटिंग कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो वो यही बोलता है कि एक्सेल बहुत ही यूजफुल फीचर प्रोवाइड करता है जिसको हम बोलते हैं conditional formatting. Using this feature you can apply formatting to one or more cells and create rules for when and how those cells are to be formatted. The conditions can be based on the selected cells contents or based on content of another cell. मतलब वो यही बता रहा है, अभी हम देखेंगे कि कंडीशन बनाते कैसे हैं और वो किस किस पे बेस करती है, ठीक है।
अभी हमें जो चीज़ पढ़ने की नीड है वो ये है। Using conditional formatting we can apply the following formatting effects. मैं आपको फॉर्मेटिंग इफेक्ट्स बता रही थी ना, आप कौन कौन से लगा सकते हो कि आपने एक कंडीशन बताई, अगर वो कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो आप कौन कौन सी फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकते हो, ये सारी दे रखी हैं। कौन कौन सी है, आप कोई नंबर फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकते हो, कोई टेक्स्ट या फिर कोई date. Font, font style, font colour को चेंज कर सकते हो, बॉर्डर कलर को चेंज कर सकते हो, बॉर्डर के स्टाइल को चेंज कर सकते हो, फिल कलर कर सकते हो और फिल पैटर्न कर सकते हो। ठीक है, अगर आप CONDITIONAL FORMATTING को यूज कर रहे हो तो आप ये सारे इफेक्ट्स लगा सकते हो। लेकिन कुछ इफेक्ट्स ऐसे भी होते हैं जो नहीं लगते। वो कौन-कौन से हैं आपके? एक होता है फॉन्ट साइज और एक होता है आपका बॉर्डर थिकनेस। ठीक है, फॉन्ट साइज का मतलब होता है कि जैसे मैंने ए लिखा, फॉन्ट साइज अगर मैं बड़ा कर दूँ तो ये और बड़ा हो जाएगा, अगर मैं छोटा कर दूँ तो ये और छोटा हो जाएगा, लेकिन आप ये वाला इफेक्ट इसमें नहीं लगा सकते। ठीक है, आप ये नहीं कह सकते कि अगर ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है तो ऐसा कोई इफेक्ट लग जाए, ये वाला इफेक्ट आपका नहीं लग सकता। सिमिलरली आप बॉर्डर तो लगा सकते हो, लेकिन बॉर्डर की थिकनेस, थिकनेस होती है, ये मान लो आपने बॉर्डर लगाया, अब आप कहो कि ये थोड़ा और मोटा हो जाए या आप कहो कि ये पतला हो जाए, तो आप वो चेंज नहीं कर सकते। मतलब आप बॉर्डर की थिकनेस को चेंज नहीं कर सकते, आप बॉर्डर का स्टाइल चूज कर सकते हो कि आपको डैश्ड बॉर्डर चाहिए या डैश डॉट वाला बॉर्डर चाहिए। बॉर्डर चूज कर सकते हो लेकिन उसकी थिकनेस को आप चेंज नहीं कर सकते। तो ये इंपॉर्टेंट है कि ये वो दो स्टाइल्स होते हैं जिनको आप नहीं लगा सकते CONDITIONAL FORMATTING की हेल्प से। ठीक है, अब हम एक एग्जाम्पल देखते हैं कि CONDITIONAL FORMATTING वर्क कैसे करती है एक्सेल के अंदर। हम एक सिंपल सी ना वर्कशीट बनाते हैं। उस वर्कशीट के अंदर क्या करते हैं, सबसे पहले तो अगर आपको वर्कशीट का फॉर्मेट याद हो तो वो रोज और कॉलम्स में बनी होती है ऐसे। ये मैंने रोज बना दी और ये जो मैं वर्टिकल बना रही हूँ बार्स, ये क्या हो गए आपके कॉलम हो गए। ठीक है, फिर आपको पता है कि यहाँ पे अल्फाबेट्स लिखे होते हैं A B C D E. ठीक है, और इससे पहले यहाँ पे क्या होता है, रो नंबर होते हैं। ये आपके कॉलम के नेम हो गए और ये आपके रो नंबर हो गए। इस ढंग से बनती है आपकी वर्कशीट जब भी बनती है। अब मान लो मैं एक वर्कशीट बनाती हूँ जिसके अंदर मैं क्या कर रही हूँ, हम्म, यहाँ पे मैंने लिख दी मान लो eighth A class, eighth B class और एट्थ सी क्लास, और मैं उनकी क्या करती हूँ, परसेंटेज डाल देती हूँ। Eighth A, eighth B, eighth C class ले ली और इसके अंदर मैंने परसेंटेज डाल दी। किसी की मान लो ट्वेंटी परसेंट है, यहाँ पे थर्टी परसेंट है, यहाँ पे सिक्सटी परसेंट है, फिर एट्टी परसेंट है नेक्स्ट बच्चे की, फिर नाइन्टी है, फिर यहाँ पे भी सेवेंटी फाइव परसेंट है, यहाँ पे सिक्सटी परसेंट है, यहाँ पे फिफ्टी है और यहाँ पे टेन परसेंट है। मान लो ये कुछ परसेंटेजेस है आपकी क्लास के बच्चों की। ठीक है, ये एट्थ ए सेक्शन था, ये एट्थ बी सेक्शन था और ये एट्थ सी सेक्शन था। अब मैं क्या चाहती हूँ, मैं ये कहती हूँ कि जिन बच्चों की परसेंटेज 50 परसेंट से ज़्यादा है, ग्रेटर देन 50 परसेंट है, उसको आप क्या करो, कलर कर दो उन उन सेल्स को पिंक कलर से। मैंने क्या बोला, मैंने रूल क्या दे दिया कि जिन भी बच्चों की परसेंटेज 50 परसेंट से ज़्यादा है उन वाले सेल्स को आप क्या करो, पिंक कलर कर दो उनमें, यानी फॉन्ट कलर क्या कर दो, नहीं फिल कलर क्या कर दो उनका, पिंक कर दो। ठीक है, मैं ये चाहती हूँ। तो मैं क्या करूंगी, मैं कुछ स्टेप्स को फॉलो करूंगी और उसके बाद होगा क्या, ये मेरा रूल हो गया। जब मैं ये वाला रूल अप्लाई कर दूंगी तो उसके बाद मेरी इस वर्कशीट के अंदर क्या होगा, जहां जहां 50 परसेंट से ज्यादा था, देखो ये तो 50 है तो ये सेलेक्ट नहीं होगा, यहाँ तो कोई भी नहीं होगा, लेकिन यहाँ पे ये वाला, यहाँ पे ये वाला, फिर इसमें तो तीनों ही, क्योंकि सारे 50 से बड़े हैं ना, तो जो जो सेल 50 से बड़े हैं वो सारे किस कलर के हो जाएंगे, पिंक कलर के हो जाएंगे। तो आपने क्या किया, आपने एक रूल बनाया था कि जिन भी बच्चों का 50 परसेंट से ज़्यादा है परसेंटेज, उनके सेल क्या हो जाए, पिंक कलर के हो जाए। तो आपने एक रूल बनाया और कंप्यूटर ने क्या किया, आपकी वर्कशीट को रीड किया और जिन भी बच्चों का रिजल्ट 50 परसेंट से ज़्यादा था उसको क्या कर दिया, पिंक कलर का कर दिया। ये पूरा सेल क्या हो जाएगा, पिंक कलर का हो जाएगा। तो ये क्या होती है आपकी CONDITIONAL FORMATTING। मतलब आपने क्या किया, जो आपको पहले बताई थी मैंने बात की, एक कंडीशन लगाई, कंप्यूटर को एक कंडीशन बता दी और कंडीशन के होते ही कंप्यूटर ने क्या किया, जो फॉर्मेटिंग आपने उसको बताई कि मुझे पिंक कलर चाहिए, वो वाली फॉर्मेटिंग उसने अप्लाई कर दी। आप जैसी जैसी फॉर्मेटिंग उसको बताओगे वो सारी कर देगा। मैंने तो सिर्फ पिंक कलर बताया है, अगर आप उसको बोलो कि बॉर्डर भी लगाना है, फॉन्ट कलर भी चेंज करना है, या bold italic underline font style change करना है, जो भी चीज़ आप उसको कहते जाओगे वो सारी चीज़ें करता जाएगा। ठीक है, तो अब हम ये देखते हैं कि हम इसको अप्लाई करते कैसे। हमने ये तो सीख लिया ना कि हम एक रूल बताएंगे और वो उसके अकॉर्डिंग वर्क कर देगा। अभी हमारा नेक्स्ट स्टेप यही है कि वो रूल लगता कैसे है। ठीक है, रूल लगने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले जितना डेटा आपने उसके अंडर लेना है, मतलब जितने भी डेटा में आपको लगानी है अपनी फॉर्मेटिंग यानी रूल लगाना है, उस सारे को आप सेलेक्ट कर लो। तो जब भी ऐसे आप कॉन्जिक्यूटिव सेल्स को सेलेक्ट करते हो तो हम उसके लिए एक वर्ड यूज करते हैं, वो क्या होता है, रेंज। रेंज क्या होता है, जब भी आप डेटा को कॉन्जिक्यूटिवली सेलेक्ट कर लेते हो इकट्ठा, मैथ्स में कॉन्जिक्यूटिव वर्ड पढ़ा होगा ना, सक्सेसिव, एडजेसेंट, जब भी आप एडजेसेंट सेल्स को या कॉन्जिक्यूटिव सेल्स को सेलेक्ट कर लेते हो तो वो क्या बन जाती है, रेंज। तो सबसे पहले आपने रेंज ऑफ डेटा को सेलेक्ट कर लिया।
उसके बाद आपने कहाँ जाना है? होम टैब में। ये टैब तो सबको पता है और तीन चीजें मैंने आपको पहले भी बता रखी हैं कि जब भी आपको कहीं जाना होता है कंप्यूटर के अंदर तो आपको सबसे पहले टैब का नेम बताना है, फिर ग्रुप का नेम बताना है, फिर ऑप्शन का नेम बताना है। आप सीधा ये नहीं कह सकते कि इस ऑप्शन पे चले जाओ, आपको सबसे पहले बताना होता है कि किस टैब के अंदर कौन से वाला ग्रुप है और किस ग्रुप के अंदर वो ऑप्शन मिल रहा है। तो इस केस में हमें कहाँ पे मिलेगा? होम टैब के अंदर आपका नीचे स्टाइल ग्रुप है बट वो दिख नहीं रहा, उसके अंदर ये CONDITIONAL FORMATTING ऑप्शन आ रहा है। आप इस ऑप्शन पे जाओगे, यहाँ पे जाते ही आपको पहला कलर क्या मिला? हाईलाइट सेल रूल। आपने इस पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करते ही आप देखोगे आपके बहुत सारे ऑप्शंस आ रहे हैं। आपने देखा एक और मेन्यू, सब मेन्यू ओपन हो गया आपका, और उस सब मेन्यू के अंदर ये बहुत सारे ऑप्शंस आ रहे हैं। कौन कौन से? Greater than, less than, between, equal to. अब वो आपके ऊपर है कि आप कौन सी कंडीशन लगाना चाह रहे हो। मैं ग्रेटर देन की लगाना चाह रही थी ना, तो मैंने ग्रेटर देन पे सेलेक्ट कर दिया है। ठीक है, ग्रेटर देन पे जैसे ही क्लिक किया तो क्या होगा? Greater than dialog box open हो जाएगा। ये वाला डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया। अब इस डायलॉग बॉक्स के अंदर वो आपसे क्या पूछ रहा है? एक वैल्यू पूछ रहा है। जैसे मैंने पहले केस में 50% सेलेक्ट किया था ना कि जिनकी परसेंटेज 50 से ज्यादा है, मैंने ये बोला था, तो मैंने यहाँ क्या लिख दिया? 50 लिख दिया। ठीक है, उसके बाद विद, अब जो ये सेकंड टेक्स्ट बॉक्स है ना, जो ये लिस्ट बॉक्स ओपन हुआ है, इसके अंदर क्या है, ये वो आपको सारी फॉर्मेटिंग के स्टाइल बता रहा है। यहाँ तो आपने रूल बताया कि 50 से जो बड़ा होगा आपने फॉर्मेट करना है उन सेल्स को, उन सेल्स पे आपने फॉर्मेटिंग अप्लाई करनी है जो ग्रेटर देन 50 है। ठीक है, लेकिन कैसे करनी है, कौन सी फॉर्मेटिंग लगानी है, वो आप यहाँ से चूज करोगे। बाय डिफॉल्ट आपको ये सारे ऑप्शन मिल रहे हैं। ठीक है, आप चाहते हो light red fill with dark red text, yellow fill with dark yellow text, green fill with dark brown green text, जो भी आपको अच्छा लगे आप उस पर सेलेक्ट कर सकते हो। इसको सेलेक्ट करने के बाद जैसे ही आप ओके करोगे तो आपकी वैल्यू सेलेक्ट हो जाएँगी। ऐसे मान लो इसने किया था light red fill with dark red text, तो इससे क्या हुआ, जिनकी भी वैल्यूज 50 से ज्यादा है वो ये देखो सेलेक्ट हो गई ना इस ढंग से। अब मान लो आपको क्या चाहिए, आपको ये वाली फॉर्मेटिंग पसंद ही नहीं आई जो इसने दे रखी है, तो आपके पास एक ऑप्शन होता है कस्टम फॉर्मेट का। कौन सा ऑप्शन होता है? Custom format. कस्टम फॉर्मेट क्या करता है, आपको अलाउ करता है कि आप अपनी मर्जी का फॉर्मेटिंग स्टाइल डाल सकते हो। ठीक है, इसके लिए आपको क्या करना है, ये देखो आपने सबसे पहले कस्टम फॉर्मेट पे क्लिक करना है। कस्टम फॉर्मेट पे क्लिक करते format cell dialog box open होगा। फॉर्मेट सेल डायलॉग बॉक्स पे जाते ही आपके पास चार टैब आ जाएँगे, नंबर, फॉन्ट, बॉर्डर, फिल। जोन से वाले टाइप के फॉर्मेटिंग खुद करना चाहते हो, जैसी फॉर्मेटिंग आप चाहते हो उस उस टैब पे जाते रहो। जैसे आप फॉन्ट में चाहते हो, जोन सा फॉन्ट स्टाइल चाहते हो, ठीक है, फॉन्ट फेस कौन से वाला चाहते हो, फॉन्ट साइज तो हम कर नहीं सकते, हमें पता है। उसके बाद स्ट्राइक थ्रू का इफेक्ट चाहते हो, कलर चेंज करना चाहते हो फॉन्ट का, तो जो भी इफेक्ट आप करना चाहते हो वो वो सेलेक्ट करते रहो, लास्ट में ओके कर दो। जब आप ओके कर दोगे तो क्या होगा, यहाँ 50 की वैल्यू आपने सेलेक्ट की हुई है और आपने इसकी हेल्प से ये बता दिया कि आप कैसी फॉर्मेटिंग करना चाहते हो। तो जब आप ओके करोगे तो जो ये सारी वैल्यूज थी, अभी तो ये पिंक कलर की हुई क्योंकि हमने सिंपल वाला सेलेक्ट किया था। अब जब आप ओके पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे वो फॉर्मेटिंग आएगी जो आपने यहाँ से सेलेक्ट की। मान लो आपने बोल दिया कि बोल्ड इटैलिक हो, कलर उसका रेड हो, बॉर्डर भी लगा दिया, फिल में आपने बोला ग्रीन कलर हो, तो जब ऐसे करोगे ना तो ये इस ढंग से आएगा। ये आपका ग्रीन कलर का हो चुका होगा पूरा। बोल्ड इटैलिक की फॉर्म में आपकी ये जो 80 है ये ऐसे हो जाएगा, थोड़ा बोल्ड बोल्ड भी हो जाएगा साथ में, ठीक है। और जो भी आप और इफेक्ट लगाना चाहते हो, मान लो कलर आपने पिंक किया था तो ये पिंक कलर का हो जाएगा, नीचे ग्रीन आ जाएगा। तो जैसी मान लो आपने बॉर्डर भी लगा दिया तो यहाँ बॉर्डर भी आ जाएगा। तो जो जो आपने यहाँ पे फॉर्मेटिंग शो की होगी ना, वो सारी फॉर्मेटिंग आपकी आ जाएगी, ठीक है। तो ये होता है कस्टम। कस्टम का मतलब होता है कि जब भी आपको डिफॉल्ट चीज़ पसंद नहीं आती, मतलब जो कंप्यूटर ने ऑप्शंस दे रखे हैं वो आपको पसंद नहीं आते और आप अपनी मर्जी से कुछ बनाना चाहते हो, तो उसके लिए आपको किस पे जाना है, कस्टम फॉर्मेट पे, और इस पे क्लिक करते ही फॉर्मेट सेल का डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। यहाँ पे आप अपनी मर्जी से क्लिक करो जो भी आपको अच्छा लगे और ओके कर दो लास्ट में, ठीक है। लास्ट टॉपिक है आपका रिमूविंग CONDITIONAL FORMATTING। इसका मतलब है आपने कोई CONDITIONAL FORMATTING लगाई थी, आपने अपने कुछ सेल्स वगैरह को सेलेक्ट कर लिया था अलग से, लेकिन अब आपको लगता है कि मुझे ये हटा देनी चाहिए, तो इसके लिए आपको क्या करना है, फिर से CONDITIONAL FORMATTING पे ही जाना है। इसमें आप देखो, पहले आपने हाईलाइट सेल रूल पे गए थे ना, अब आपको जाना है क्लियर रूल पे। क्लियर का मतलब क्या होता है, किसी चीज को हटा देना, डिलीट कर देना। तो मैं यहाँ क्या कह रही हूँ, मेरे रूल्स को क्लियर करो। अब यहाँ जाके मेरे पास दो ऑप्शन आएंगे, clear rule from selected cell, clear rule from entire sheet. Clear rule from selected cell का मतलब है कि कोई एक सेल है या दो सेल है या आपके एक एक इंडिविजुअल ये सेल होता है ना, तो कोई आप चाहते हो कि सिर्फ इसमें से मेरा ये वाला, बाकी सारे तो मेरे सेलेक्टेड रहे जैसे मैं चाह रही थी, पर इसमें सिलेक्शन ना आए। अगर मैं कुछ ऐसा चाहती हूँ, ठीक है, तो मैं क्या कर सकती हूँ, clear rule from selected cell. लेकिन अगर मैं चाहती हूँ कि मैंने जो पूरी वर्कशीट बनाई, ये जो मैंने पूरी वर्कशीट बनाई थी, इस सारे में से ही आपका क्या हो, हट जाए, ठीक है, इस सारे में से ही आपका क्या हो, हट जाए, जो भी मैंने रूल बनाए थे, जो भी मैंने कलर बनाए थे, तो आप क्या कर सकते हो, clear rule from entire sheet. आपके पास दो ऑप्शन होते हैं। अगर आप सिर्फ एक या दो सेल से हटाना चाहते हो अपने रूल को, मतलब कोई एक या दो सेल्स है, जैसे मान लो इस पे रूल लगता है क्योंकि ये 50% से अबव है, लेकिन आप चाहते हो कि नहीं इस पे ना लगे, बाकी सब पे तो लगे लेकिन इस पे ना लगे, तो आप इसके लिए इस ऑप्शन पे जाओगे, यहाँ से हटा सकते हो। लेकिन अगर आप चाहते हो कि आपने जो रूल्स इस पे डाले थे, ये जो भी कलरिंग हुई थी वो सारी हट जाए, नॉर्मल वर्कशीट आ जाए, तो आप clear rule from entire sheet पे जाओगे, ठीक है। तो class, I hope you have understood this topic. Thank you.